हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे इजराइल देश के एग्रीकल्चर मिरेकल के बारे में, यानी इजराइल की जादुई खेती के बारे में। जी हाँ, आपने सही सुना, इजराइल के जादुई खेती के बारे में। जिस देश के पास 80 प्रतिशत से ज़्यादा भूमि बंजर और पथरीली हो, जहाँ पर खेती तो दूर की बात, घास तक नहीं उगती, जिस देश में दुनिया की सबसे कम बारिश होती है, इन सब विपरीत कंडीशन के बावजूद इजराइल खेती के मामले में दुनिया में नंबर वन देश है। इस वीडियो में हम आपको इजराइल के आधुनिक कृषि तकनीकों यानी मॉडर्न एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी के बारे में बताएंगे और साथ में बताएंगे कैसे इंडिया के किसान इजराइल की एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके लाभ उठा रहे हैं। चलो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। अगर जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। इजराइल ने अपनी कृषि की समस्याओं को सुधारने के लिए सबसे पहले अपने देश में कृषि अनुसंधान केंद्र बनाए, यानी एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। इजराइल के पास दुनिया के सबसे बेहतरीन कृषि अनुसंधान केंद्र हैं, जहां पर खेतीबाड़ी, पशुपालन की आधुनिक पढ़ाई की जाती है। यहां पर वैज्ञानिक दिन रात खोज में लगे रहते हैं कैसे फसल की उपज बढ़ाई जाए, कैसे कम लागत में, कम ज़मीन में ज़्यादा मात्रा और उच्च गुणवत्ता वाली फसल उगाई जाए। इसके लिए इन अनुसंधान केंद्र पर बहुत से प्रयोग किए जाते हैं, जैसे कि फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए बीजों की क्वालिटी को कैसे बढ़िया बनाया जा सके, पानी का सही ढंग से कैसे प्रयोग किया जा सके, यानी कम पानी में अच्छी फसल कैसे उगाई जा सके, फसलों में बीमारी ना लगे इसके लिए यहाँ पर हाई क्वालिटी के जैविक कीटनाशक बनाए जाते हैं। फसलों की देखभाल के लिए, उन पर नज़र रखने के लिए यहाँ पर ड्रोन, कैमरा और सैटेलाइट के माध्यम से नज़र रखी जाती है। इनके खेतों में हाई टेक्नोलॉजी के सेंसर लगे हुए हैं, जिनका काम यह सुनिश्चित करना होता है कि कब फसलों को पानी चाहिए, कितनी मात्रा में पानी चाहिए और फिर ऑटोमेटिक स्प्रिंकलर सिस्टम से फसलों को पानी दिया जाता है। यह सारा का सारा काम आधुनिक मशीनों से अपने आप ऑटोमेटिक तरीके से होता है। ना तो किसानों को इंडिया की तरह रात भर जगना पड़ता है, ना ही पानी लगाने के लिए खेतों में मेहनत करनी पड़ती है। इजराइल में अधिकतर खेत छोटे साइज के हैं, क्योंकि इजराइल की भूमि पथरीली और पहाड़ों पर है और वहाँ पर खेती करना बहुत मुश्किल और चुनौती भरा काम है। इजराइल के लोगों ने कड़ी मेहनत और परिश्रम से वहाँ पर खेती करना शुरू किया और खेती करने लायक खेत बनाए। इसलिए यह दिखने में तो छोटे साइज के हैं, छोटे आकार के हैं, लेकिन उच्च तकनीक की सहायता से इन खेतों में बड़ी मात्रा में फसलों की पैदावार होती है।
जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो, इन खेतों को आर्टिफिशियल फार्म भी कहते हैं, जिसे ग्रीन हाउस फार्मिंग भी कहा जाता है। इजराइल की ग्रीन हाउस फार्मिंग बहुत ज़्यादा एडवांस है। यहाँ के ग्रीन हाउस फार्म में आप कोई भी खेती कर सकते हो, चाहे वह ठंडे या गर्म वातावरण की हो। इसका कारण यह है कि आप इन खेतों में तापमान को आसानी से कंट्रोल यानी नियंत्रण कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर सिंचाई की बहुत अच्छी व्यवस्था होती है, जैसे कि drip irrigation system, advance sprinkler system आदि, जिसमें ड्रिप इरिगेशन सिस्टम काफ़ी फेमस है, क्योंकि एक तो यह काफ़ी किफ़ायती, कम लागत का है, दूसरा इसमें पानी की काफ़ी बचत होती है। ड्रिप इरिगेशन सिस्टम में खेतों में पानी के पाइपों का जाल बिछाया जाता है और फिर इन पाइपों में छोटे-छोटे छेद किए जाते हैं और इन्हें इस तरह से लगाया जाता है कि जहाँ पर पेड़ या पौधे की जड़ है वहीं पर पानी की बूंद धीरे-धीरे गिरे और इस तकनीक से पानी की काफ़ी बचत होती है। साथ में पौधों को उचित मात्रा में पानी प्राप्त होता है और मिट्टी में नमी भी बनी रहती है। इजराइल ने पशुपालन में भी बहुत ज़्यादा सफलता हासिल की है। यहाँ की डेयरी फार्मिंग की तकनीक पूरे विश्व में फेमस है। यहाँ की कंप्यूटराइज गाय एक दिन में औसतन 60 लीटर दूध देती हैं। यहाँ की डेयरी फार्मिंग में 100 से हज़ार गाय होना आम बात है। डेयरी फार्मिंग का सारा काम ऑटोमेटिक मशीनों की सहायता से किया जाता है, जैसे कि गायों को चारा खिलाना, उनकी साफ़ सफाई और दूध निकालने का सारा काम आधुनिक मशीनों से किया जाता है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। इजराइल हर रोज़ कृषि में नए आविष्कार करता है, जिससे पूरी दुनिया में उसे अलग पहचान मिली है। इजराइल एक बहुत छोटा देश है। भारत के उत्तर प्रदेश में 11 से ज़्यादा इजराइल समा सकते हैं, इतना कम है इजराइल का क्षेत्रफल। लेकिन इसके बावजूद इजराइल दुनिया के हर कोने में अपने फल, सब्जियां, मसाले एक्सपोर्ट करता है। चाहे बड़ा देश हो या छोटा, सभी इजराइल के ग्राहक हैं। इसका बड़ा कारण है हाई क्वालिटी। इजराइल में खाने पीने के सामानों में बिल्कुल भी मिलावट नहीं होती, चाहे वह खेत में हो या फिर फैक्ट्री में। हाई क्वालिटी का हमेशा ध्यान रखा जाता है। इजराइल खाद्य सामान के अलावा इजराइल बड़े पैमाने में कृषि से जुड़ी टेक्नोलॉजी, इक्विपमेंट, औजार दुनिया भर में बेचता है। इंडिया में भी खेती में इजराइल तकनीक का काफ़ी प्रयोग होने लगा है, जिसमें शामिल है सिंचाई तंत्र को सही ढंग से प्रयोग में लाना, इम्प्रूव इरिगेशन सिस्टम, फसलों की पैदावार कैसे बढ़ाई जा सके वह भी सीमित भूमि में, बीजों की गुणवत्ता को कैसे बढ़ाया जाए और इसके अलावा ऑटोमेटिक स्प्रिंकलर सिस्टम का यूज़ करना।
और सबसे महत्वपूर्ण, फसलों का चयन करना, किन फसलों से आपको ज़्यादा पैदावार मिलेगी, कौन सी फसल आपकी मिट्टी वातावरण में ज़्यादा मेल खाती है, इन सब की जानकारी में इजराइल भारत के किसानों की बड़ी मदद कर रहा है। आशा करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें। और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. धन्यवाद।